प्रश्न संख्या एक, इकाई में सन्निकट मान लिखें। तो प्रश्न पहला का क्या है पाँच दशमलव सात। तो देखिए कह रहा है इकाई में सन्निकट मान लिखें। इकाई मतलब देखिए इकाई कहाँ पे है, तो इकाई है ये, ठीक है। दशमलव के बायां तरफ जो रहता है वो इकाई हुआ और दशमलव के दायां तरफ जो हुआ वो दशांश, ठीक है। तो इकाई, दहाई, सैकड़ा, इस इस अंक को गिनेंगे। इकाई के अगर इधर कोई अंक रहता तो उसको दहाई और फिर सैकड़ा, और दशमलव के दायां तरफ दशांश, शतांश, इस तरह से हम गिनते हैं। तो देखिए इकाई पे कौन है, यहाँ पे इकाई पे पाँच है, तो इकाई में सन्निकट मान लिखना है। तो पाँच का यानी इकाई में जो है उसका सन्निकट मान लिखना है। तो पाँच के बाद देखिए दशमलव सात है, पाँच के बाद क्या है दशमलव सात, तो इसको हम लिख देंगे छः। क्यों लिखेंगे, क्योंकि देखिए दशमलव के बाद सात है, दशमलव के बाद क्या है सात है, यानी पाँच, पाँच से ज़्यादा है। देखिए दशमलव के दायां तरफ जो अंक है वो पाँच से ज़्यादा है, ठीक है। तो पाँच से पाँच रहे या पाँच से ज़्यादा रहे, इकाई पे जो अंक है उसको एक बढ़ा करके लिख देंगे। अगर यहाँ पे पाँच दशमलव पाँच भी रहता तो भी छः होता, पाँच दशमलव चार रहता तो पाँच ही हो जा, पाँच ही रहता, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए पाँच से अगर कम रहता, पाँच दशमलव चार रहता तो पाँच पाँच लिखते, ठीक है। इकाई अंक, इकाई में सन्निकट मान पाँच लिखते। अब देखिए ख, तो हम जैसे जैसे इसको बनाते जाएंगे वैसे इसको समझ में आता जाएगा। तो दो दशमलव चार है, तो देखिए दशमलव के बाद जो है इकाई पे कौन है, दो है, तो इसी का सन्निकट मान लिखना है। तो इकाई, तो दशमलव के बाद है चार, तो पाँच से कम है, देखिए पाँच से कम होता है चार, तो बस इसका दो लिख देंगे। इकाई का सन्निकट मान दो क्या रह जाएगा, दो ही। जैसे पाँच क्या बन गया यहाँ पे छः, पाँच से ज़्यादा रहने पे दशमलव के दायां तरफ वाला अंक को, ठीक है। अब ग में देखिए एक दशमलव दो, तो यहाँ पे इकाई पे है एक, तो एक दशमलव दो का सन्निकट मान होगा इकाई में, एक इकाई पे है और दशमलव दो है, यानी दशमलव के बाद पाँच से कम है, दशमलव देखिए दशमलव पाँच से कम है, दशमलव दो है, ठीक है। तो दो जो है पाँच से कम है तो बस एक लिख देंगे इसका इकाई में सन्निकट मान।
घ में है छः दशमलव पाँच, छः दशमलव पाँच देखिए तो इसका हो जाएगा छः है इकाई पे, तो इकाई में सन्निकट मान लिखना है और दशमलव के बाद पाँच है, तो देखिए पाँच रहे या पाँच से ज़्यादा रहे, छः क्या बन जाएगा, सात बन जाएगा, यानी एक बढ़ जाएगा, जैसे इसमें हुआ था। देखिए पाँच छः बन गया था क्योंकि दशमलव के बाद पाँच से ज़्यादा है, पाँच भी रहेगा तो भी एक बढ़ जाएगा इकाई वाला। तो इस तरह से इसको हल कर लेना है। प्रश्न संख्या दूसरा, दशमलव के शुद्ध एक स्थान तक मान लिखें। तो दूसरा का पहला है चार दशमलव पाँच छः। क्या कह रहा है, दशमलव के शुद्ध एक स्थान तक, तो दशमलव के शुद्ध एक स्थान तक, तो दशमलव के दो स्थान दिया हुआ है, देखिए दशमलव के बाद दो अंक है, तो इसको शुद्ध एक स्थान तक मान लिखना है, यानी दशमलव के शुद्ध एक स्थान तक। यहाँ पे दो स्थान है दशमलव के बाद, तो इसको एक स्थान करना है। तो कैसे करेंगे, देखिए दशमलव के दाएं तरफ जो पहला अंक है वो पाँच है और दूसरा अंक छः है, तो देखिए इस पे हम जो दूसरा अंक है उस पर ध्यान देना है। दशमलव के बाद, दशमलव के बाद पहला अंक पाँच हुआ और दूसरा अंक छः, तो छः क्या है, पाँच से ज़्यादा है। देखिए छः क्या है, पाँच से ज़्यादा है, तो पाँच क्या बन जाएगा, छः बन जाएगा, यानी यहाँ पे हो जाएगा चार दशमलव छः, यानी पाँच जो है छः बन जाएगा, क्योंकि ये वाला अंक जो है दूसरा अंक दशमलव के दायां तरफ दूसरा अंक पाँच से ज़्यादा है, अगर पाँच भी रहता तो भी ये छः बन जाता, एक ज़्यादा। ठीक है, शुद्ध क्या पूछ रहा है, दशमलव के शुद्ध एक स्थान तक। तो अब देखिए दस, ये दशमलव के बाद दो अंक था तो इसको शुद्ध एक स्थान तक हम मान लिख दिए हैं। अब ख, ख में है नौ दशमलव पाँच चार। ठीक है, अब देखिए इसका मान हो जाएगा एक दशमलव के शुद्ध एक स्थान तक पूछ रहा है, तो दशमलव के दायां तरफ दूसरा अंक चार है, पाँच से कम है तो पाँच पाँच ही रह जाएगा, बस इसका लिख देंगे हम नौ दशमलव पाँच। ठीक है, देखिए पाँच से कम है ये, दशमलव के दायां तरफ दूसरा अंक जो है पाँच से कम है, तो पाँच क्या रह जाएगा, पाँच ही रह जाएगा, यानी यहाँ पे भी जो अंक है वही रह जाएगा, एक नहीं बढ़ाएंगे। एक कब बढ़ाएंगे, जब पाँच से ज़्यादा रहे या पाँच रहे, ये दशमलव के दूसरा अंक शतांश वाला, तो इसको दशांश बोलते हैं, इसको शतांश और इसको इकाई। ठीक है, तो शतांश वाला अंक अगर पाँच रहे या पाँच से ज़्यादा रहे तब इसको हम बढ़ाएंगे, दशांश वाला अंक को तब हम एक बढ़ाएंगे। अगर पाँच से कम रहे शतांश वाला अंक तो जो अंक है दशांश पे वही रह जाएगा। ग में देखिए दस दशमलव दो सात, तो इसमें देखिए इकाई दहाई, ये होता है इकाई, ये होता है दहाई, इधर होता है दशांश, ये होता है शतांश। तो हमसे पूछ रहा है दशमलव के शुद्ध एक स्थान तक, तो दशमलव के शुद्ध एक स्थान यानी दो पे हमें, तो दस से हमें कोई मतलब नहीं है, बस दशमलव के ये दोनों अंक से मतलब है। तो देखिए दो है यहाँ पे और जो शतांश पे है ये सात, तो दशमलव के शुद्ध एक स्थान, तो एक स्थान मतलब दो है, तो दो के देखिए दायां तरफ हम देखेंगे सात है यानी पाँच से ज़्यादा है, तो दो क्या बन जाएगा तीन। देखिए पाँच से ज़्यादा है ये शतांश वाला अंक, तो दो क्या बन जाएगा तीन। घ, घ में है ग्यारह दशमलव शून्य सात। अब देखिए तो इकाई दहाई, इकाई दहाई से हमें कोई मतलब नहीं है क्योंकि हमें बस दशमलव के शुद्ध एक स्थान तक मान चाहिए। तो शुद्ध यहाँ पे दशमलव के जो एक स्थान पे शून्य है, दूसरे स्थान पे कौन है सात, तो दशांश पे शून्य है और शतांश पे सात है, तो शतांश वाला देखिए पाँच से ज़्यादा है तो दशांश वाला एक बढ़ जाएगा यानी शून्य एक बन जाएगा, तो ग्यारह दशमलव एक होगा इसका उत्तर। प्रश्न तीन, दशमलव के शुद्ध दो स्थानों तक मान ज्ञात करें। तो प्रश्न तीसरा का क्या है पाँच दशमलव सात छः तीन, पाँच दशमलव सात छः तीन। तो क्या कह रहा है कि दशमलव के शुद्ध दो स्थान तक, यानी शुद्ध दो स्थान मतलब इसमें एक स्थान था तो दशमलव के दायां तरफ वाला पहला अंक देख रहे थे, इसमें दोनों अंक देखना है। देखिए जैसे यहाँ पे सात छः है तो दोनों को देखना है, शुद्ध दो स्थान तक पूछ रहा है। तो देखिए दशांश शतांश हजार सहस्त्रारवां, ठीक है, और इधर होता है इकाई, तो हमें दो अंक छोड़ के यानी तीसरा अंक पे ध्यान देना है। तो तीसरा अंक देखिए पाँच से कम है, तो पहले तो पाँच दशमलव को उसी तरह लिख देना है, बस हमें ये दशमलव के बाद दशमलव के जो दायां तरफ है उसको ध्यान देना है उस पर। तो सात छः तीन पे, तो वो भी देखिए सबसे अंतिम वाला अंक कौन है, तीन है, तो हमसे दशमलव के दो शुद्ध दो स्थान तक पूछ रहा है, तो तीन देखिए पाँच से कम है तो छिहत्तर क्या हो जाएगा, बस छिहत्तर ही रह जाएगा। देखिए ये जो दशांश वाला अंक है छः, ये छः ही रह जाएगा, नहीं बढ़ेगा क्योंकि ये पाँच से कम है दशमलव के तीसरा अंक, तो शुद्ध दो दशमलव में शुद्ध दो स्थानों तक इसका मान हो जाएगा पाँच दशमलव सात छः। अब देखिए ख में आठ दशमलव चार सात आठ, आठ दशमलव चार सात आठ। तो यहाँ पे देखिए आठ दशमलव चार, इसको तो हम लिख देंगे, इससे हमें कोई मतलब नहीं है, बस मतलब है तो ये दोनों अंक से। तो देखिए ये जो अंतिम वाला अंक है वो पाँच से ज़्यादा है, तो सात क्या बन जाएगा, आठ बन जाएगा। तो ये हो गया शुद्ध दो स्थानों तक मान दशमलव के, तो आठ दशमलव चार आठ इसका उत्तर होगा, ठीक है। अब देखिए ग, तो जैसे जैसे हम बनाते जाएंगे वैसे वैसे आपको समझ में आता जाएगा। चार दशमलव शून्य दो छः, तो देखिए चार दशमलव शून्य, तो ये दोनों अंक से हमें कोई मतलब नहीं है, बस ये दोनों अंक से मतलब है दो छः से। तो छः देखिए पाँच से ज़्यादा है तो दो क्या बन जाएगा, तीन बन जाएगा, ठीक है। बस यही हो गया शुद्ध दो स्थान तक मान। तो शुद्ध दो स्थानों तक कह रहा है, दशमलव के शुद्ध दो स्थानों तक, तो तीसरा अंक देखना है कि दशमलव के दायां तरफ जो तीसरा अंक है वह देखना है कि पाँच से ज़्यादा है या कम है या पाँच के बराबर है। तो पाँच के बराबर रहेगा, ज़्यादा रहेगा तो भी तो ये दशांश वाला एक बढ़ जाएगा, जैसे दो हो, जैसे दो देखिए तीन हो गया, सात हो गया आठ और छः छः ही रह गया क्योंकि पाँच से कम है ये। अब देखिए घ में, तो घ में है एक दशमलव शून्य एक दो चार, एक दशमलव शून्य एक दो चार। अब देखिए तो एक दशमलव शून्य, तो इसमें दशमलव के शुद्ध दो स्थानों तक कह रहा है, तो देखिए एक दशमलव शून्य तो इससे हमें कोई मतलब नहीं है। अब दशमलव के जो तीसरा अंक है वो दो है, तो देखिए दो क्या है, पाँच से कम है, तो एक क्या रह जाएगा, एक ही रह जाएगा यहाँ पे वाला अंक, ठीक है। इससे भी हमें कोई मतलब नहीं, जब यही पाँच से कम है तो एक क्या रह जाएगा, एक ही रह जाएगा, यानी एक दशमलव शून्य एक होगा, ठीक है। और ऐसे भी देखिए चौबीस है यानी पचास से कम है, तो पचास से कम है तो एक क्या रह जाएगा, एक ही रह जाएगा, ठीक है। तो या तो एक अंक देखें पाँच से कम, या दोनों को मिला दें तो पचास से कम, तो पचास से कम है, देखिए चौबीस है, ठीक है। तो चौबीस दशमलव के शुद्ध दो स्थानों तक शून्य एक आ रहा है और उसके बाद चौबीस है यानी पचास से कम है, तो एक क्या हो जाएगा, एक ही रह जाएगा। तो इसका उत्तर हो गया एक दशमलव शून्य एक। तो इस तरह हम प्रश्न तीन तक हल कर लेंगे।